Hello everyone, welcome back to my channel. और आज का जो टॉपिक है वो है व्हाट आर Bases. क्या होते हैं ये Bases? तो हमने देखा जो हमारे घर में सोप होते हैं, साबुन होता है, वो कैसा होता है? सोपी होता है, है ना। और उसको अगर कभी टेस्ट किया हो गलती से तो उसका टेस्ट कैसा रहता है? बिटर रहता है, कड़वा रहता है। तो वो होते हैं Bases. सोडा तो सभी ने यूज़ किया है, बेकिंग सोडा जो होता है। तो सोडा भी है, अगर उसको आप हल्का सा गीला करो तो वो भी आपको हाथ में ऐसे स्लिपरी स्लिपरी लगता है, और टेस्ट करके देखना उसको कभी तो वो भी आपको बिटर टेस्ट करेगा। तो जो Bases होते हैं उन, वो क्या होते हैं? सोपी होते हैं। फील जब हम करते हैं तो वो सोपी फील करते हैं, उसमें स्लिपरी होते हैं एंड उनका जो टेस्ट होता है वो बिटर होता है। और अगर हम इलेबोरेट करें तो, तो Bases ऐसे कंपाउंड है जिसमें ऑक्सीजन होता है और या तो फिर ऑक्सीजन के साथ साथ हाइड्रोजन भी होता है। तो Bases या तो उनमें ऑक्सीजन होगा या तो फिर ऑक्सीजन और प्लस हाइड्रोजन होता है। तो ऐसे बेस जिसमें सिर्फ ऑक्सीजन होता है उनको कहते हैं ऑक्साइड, और ऐसे बेस जिसमें ऑक्सीजन और साथ साथ उसके हाइड्रोजन भी होता है उनको कहते हैं हाइड्रोक्साइड। तो बेस क्या है? सबसे फर्स्ट पॉइंट कि बेस जो है उनका सोपी फील होता है एंड बिटर टेस्ट होता है। सेकेंड प्रॉपर्टी ये है कि Bases ऐसे कंपाउंड्स है जिसमें ऑक्सीजन होता है या तो फिर ऑक्सीजन प्लस हाइड्रोजन होता है। अब जिस बेस में सिर्फ ऑक्सीजन होगा उनको हम कहेंगे ऑक्साइड्स, और जिस बेस में ऑक्सीजन प्लस हाइड्रोजन दोनों होते हैं साथ में उनको कहते हैं हाइड्रोक्साइड। फॉर एग्जाम्पल कि अगर मैं कहूं NaOH, ठीक है, Na तो सोडियम है, अब इसमें ऑक्सीजन प्लस हाइड्रोजन दोनों है तो ये कौन सा हो जाएगा? हाइड्रोक्साइड। तो इसका नाम हो जाएगा सोडियम हाइड्रोक्साइड। एक और एग्जांपल देखते हैं, अगर KOH है तो इसका नाम क्या होगा? K फॉर पोटेशियम, अब इसमें ऑक्सीजन प्लस हाइड्रोजन है तो ये हो जाएगा हाइड्रोक्साइड, तो इसका नाम हो जाएगा पोटेशियम हाइड्रोक्साइड। एक और एग्जांपल देखते हैं, CaOH, अब इसमें फिर Ca calcium and O है और H है मतलब हाइड्रोक्साइड, तो इसका नाम हो जाएगा कैल्शियम हाइड्रोक्साइड। तो जिसमें भी OH होता है मतलब एक ऑक्सीजन होता है और एक हाइड्रोजन होता है, तो उसको हम कहेंगे हाइड्रोक्साइड। अगर मान लो CaO ही होता तो अब यहाँ पे Ca फॉर कैल्शियम और O सिर्फ ऑक्सीजन है मतलब ऑक्साइड, तो इसका नाम हो जाएगा कैल्शियम ऑक्साइड। तो ये जितने भी हमने एग्जांपल्स देखे ये सब क्या है? बेस है। तो ये सब क्या है? Bases है।